अमीन साहब, क्या वाकई में इलेक्शन कमीशन के पास विकल्प नहीं थे? क्या वाकई में आप, क्योंकि इलेक्शन कमीशन से ताल्लुक रखते रहे हैं, अधिकारी रहे हैं, तो क्या वाकई में इतना बेबस था इलेक्शन कमीशन के छोटी पार्टियों के लिए, छोटे दलों के लिए कुछ नहीं कर सकता था? कोई स्पेशल प्रोविजन नहीं निकाल सकता था?
आपने देखा कि पिछले पाँच स्टेट के जो चुनाव हुए थे वो उसके बाद एक इंटरनेशनल महामारी, अंतर्राष्ट्रीय महामारी आई जो कि अभी तक चल रही है।
हम्म
और उस वक़्त मद्रास हाई कोर्ट और कलकत्ता हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को कटघरे में खड़ा कर दिया था और एक क्लियर कट कहा था कि इनके अफसरों और इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज हो मर्डर केस की, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। उस वक़्त भी मैंने यही कहा था कि ये हमारा कमीशन इस बात को चैलेंज करेगा सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में गए, उस वक्त यही बात आई कि इस तरह की संवैधानिक दोनों संस्थाएं हैं, इस तरह की बातें नहीं कहना चाहिए था। और इलेक्शन कमीशन मजबूर है आर्टिकल 324 में इलेक्शन कराने के लिए, जो संवैधानिक अभी बात कर रहे थे सभी लोग कि इलेक्शन कराने का टाइम था। अभी बात आई कि प्रोफेसर जो समाजवादी पार्टी के हैं वो हमारे इलेक्शन कमीशन में हमेशा एज ए लीडर आते रहे हैं, क्या ये जो बातें अब लिख के दे रहे हैं तो जब हमारा कमीशन मीटिंग बुलाता है इलेक्शन से पहले तब कह सकते थे, उसके बाद जब हमारा कमीशन उनकी स्टेट में विजिट करने गया तब कुछ कह सकते थे।
जी।
उस वक्त किसी ने कुछ नहीं कहा। उस वक्त ये शोर मच रहा था जब हमारा इलेक्शन कमीशन सर्वे कर रहा था, हमारे अधिकारी सर्वे कर रहे थे, उस वक्त ये शोर मचाया जा रहा था कि इलेक्शन कमीशन को इन पे बैन लगाने देना चाहिए पार्टियों पे। ये उनका काम था और भारत सरकार का काम था, स्टेट गवर्नमेंट का काम था और वर्करों का और नेताओं का काम था कि वो कोरोना से बचने की कोशिश करते। आज आप एक बात देख लीजिए कि जिन स्टेटों में चुनाव नहीं है वहाँ भी तो कोरोना की महामारी आई हुई है। कोरोना क्या है कि कोरोना के लिए अगर इलेक्शन कमीशन ने अपने साधनों को देखते हुए, अपनी बातों को देखते हुए, अपने वोटरों की सेफ्टी के लिए अगर ये नियम लागू किए कि कोई नुक्कड़ मीटिंग नहीं होगी, कोई रैली नहीं होगी, तो इसमें क्या बुरी बात कह दी है?
ठीक है।
जिसको जो करना था कर चुका। अब आपको मैं चीज़ क्लियर बता दूं कि चाहे छोटी पार्टी हो या बड़ी पार्टी हो, इलेक्शन कमीशन किसी को एमएलए एमपी जिता के नहीं देने वाला।
हम्म हम्म
ये उनका अपना काम है, उनका अपना होमवर्क है।
हम्म
उन्होंने क्या किया पाँच सालों में, चाहे वो अपोजिशन में रहे चाहे वो गवर्नमेंट पर रहे।
ठीक है।
आपको मैं एक चीज़ और बता दूं, 2012 में मैं वहीं इलेक्शन कमीशन में था, सुनिए, इलेक्शन कमीशन में था उस वक्त ये जो
पांच सालों में क्या किया वो बोलेगा, ना कि आपकी रैलियां बोलेंगी। एक बड़ी बात यहां पर आपने कही है, चुनाव आयोग को ही आप अपनी हार का ठीकरा फोड़ देते हैं कभी, जी ठीक है, कभी ईवीएम को खराब बता देते हैं, कभी इलेक्शन कमीशन को पक्षपात बता देते हैं, पक्षपातपूर्ण रवैया अपनाने वाला।
जी। जी। नहीं नहीं, मैं आपको चीज़ें बता दूं, नहीं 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 नहीं, मैं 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 बता दूं कि समाजवादी पार्टी पावर में आई थी 2012 में,
तो हर बार इलेक्शन कमीशन पर ठीकरा फोड़ना जो है वो सही तरीका नहीं है। जी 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 ए, एक हम्म
जी, सारे अफसरों को हटा दिया था, होम सेक्रेटरी हटाया, चीफ सेक्रेटरी हटाया और डीजीपी हटाया था।
जी हम्म
और उस वक्त मायावती की सरकार थी। तो क्या तब ये क्या सो रहे थे क्या? तब इनको पता नहीं चला इलेक्शन कमीशन बेईमान है।
ठीक है।